नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज की तीसरी कॉल है और मुझे लगता है आरसीएफ में अब मूवमेंट है कि गिरावट के बाद अब तेजी होगी, तो सही समय से बाय करना है और इसको आप लॉन्ग लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के पर्पज से भी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो आज उनतीस दिसंबर और दिन के दो बज रहे हैं, लाइव मार्केट ओपन है और आरसीएफ के अंदर मुझे लगता है मूवमेंट आ चुका है, सही समय से बाय करने का और आने वाले टाइम पे इसमें अपने आप अच्छे खासे रिटर्न आएंगे तो आप अपने कैपिटल को भी ग्रोथ कर सकते हैं और अपने पैसों को मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हैं। तो Rashtriya chemical and fertiliser limited, तो मैं कंपनी की वेबसाइट पे हूँ, basically Rashtriya chemical and fertiliser limited. तो काम नाम से ही समझ आ रहा है, काम कंपनी का काम क्या है, फर्टिलाइजर और केमिकल्स का। किसका काम है? फर्टिलाइजर और केमिकल्स का। और पीएसयू कंपनी गवर्नमेंट अंडरटेकिंग की कंपनी है। तो बेसिकली आपको मोटा मोटा समझ आइए कंपनी के बारे में, कंपनी करती क्या है। तो इनके प्लांट्स भी हैं, बाइक पूरा अच्छा वेंचर गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनी है, पीएसयू कंपनी है। तो फर्टिलाइजर और केमिकल की डिमांड अभी खत्म नहीं हुई है, केमिकल सेक्टर की demand day by day growth कर रही है और आने वाले टाइम पर और भी ग्रोथ करेगी। जैसे आपको देखने को मिला वैसे वैसे आगे चल के इसमें और भी बेनिफिट देखने को मिलेंगे। फर्टिलाइजर और केमिकल की डिमांड डे बाय डे बढ़ रही है, क्योंकि जिस तरह से खेती को बढ़ावा दिया जा रहा है उस तरह से फर्टिलाइजर और केमिकल का यूज डेफिनेटली होगा। और ये प्रोडक्ट गवर्नमेंट सेक्टर, गवर्नमेंट जितने भी स्कीम होती है उसमें इसका मेन मेन रोल रहता है। तो चलिए अब समझते हैं इसके अंदर चल क्या रहा है शेयर के अंदर। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो आर सी एफ के अंदर आज चल क्या रहा है, आज zero point twenty seven percent की तेजी से अभी ट्रेड कर रहा है इस टाइम पे। कब से कंपनी है, कंपनी कब से गठन हुआ था इसका संगठन का, उन्नीस सौ अठहत्तर पे से, मुंबई से उन्नीस सौ अठहत्तर से हुआ था। और कितने एम्प्लॉय हैं इसके, दो सौ दो, दो हज़ार सात सौ छिहत्तर एम्प्लॉयज़ हैं, ठीक है। और इनका रेवेन्यू करोड़ में है और इनका हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है। तो मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल के अंडर अंडर में कंपनी चलती है। तो आज ये ओपन होता है तिहत्तर पे साठ पैसे पे, हाई मारा चौहत्तर पे पैंसठ पैसे का, लो मारा तिहत्तर पे पचपन पैसे का, फिफ्टी टू हाई है सौ रुपये का, फिफ्टी टू लो है इक्यावन रुपये का साठ पैसे का। पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने हमारे को zero point twenty seven percent return दिया। वन मंथ के अंदर अभी तक छः परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, क्योंकि एक मंथ से चला नहीं शेयर। सिक्स मंथ के अंदर अंदर बिल्कुल नहीं चला, माइनस में दस परसेंट रिटर्न दिया है। ईयर टू डेट के अंदर अभी तक कंपनी इसने हमारे को छत्तीस पॉइंट तिरसठ परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। लास्ट सिक्स मंथ से शेयर नहीं चला है, दस परसेंट की गिरावट के साथ ट्रेड ट्रेड कर रहा है, दिखा रहा है इस टाइम पे। अब देखते हैं इसके अंदर चल के रहा है। मैंने nse की साइड ओपन कर ली, तो nse में एक बजे तक इसके अंदर कितने वॉल्यूम उठा ली गया, thirty seven one sixty nine percent delivery उठा ली गई है टिल एक बजे तक। देखिए उनतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस एक बजे तक इसमें thirty seven point sixty nine percent में डिलीवरी उठा ली गई है। अब देखते हैं इसके अंदर शेयर होल्डिंग पैटर्न दे लेते हैं। इसमें प्रमोटर की होल्डिंग है 75, काफ़ी अच्छी होल्डिंग है क्योंकि गवर्नमेंट सेक्टर का शेयर है, गवर्नमेंट की होल्डिंग इसमें काफ़ी अच्छी है, 75 है।
एफ आई एस की होल्डिंग है वन पॉइंट जीरो फोर और डी I S public की होल्डिंग है twenty three point sixty three, तेईस पॉइंट छियासठ परसेंट। सबसे अच्छा इंडिकेशन क्या, पर एफ आई एस ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई थी जून क्वार्टर में, ठीक है ना। तो सबसे अच्छा सितंबर क्वार्टर के अंदर एफ आई एस ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, ये बहुत अच्छा इंडिकेशन है। और इसमें डी आई एस की भी होल्डिंग है, डी आई एस की होल्डिंग है इसके अंदर zero point thirty one, F I S D I S की होल्डिंग है, काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है। अब चलते हैं इसके थोड़ा सा फाइनेंशियली देख लेते हैं। इसके अंदर ये B S E N S E दोनों पर ट्रेड करता है। इसका मार्केट कैप है चार हज़ार दो चार हज़ार सतहत्तर करोड़ रुपए का। स्टॉक पी चल रहा है एट पॉइंट फोर्टी फाइव का। स्टॉक आर ओ सी ई चल रहा है टेन पॉइंट फोर परसेंट पे। R O return of equity eleven point four percent, book value इकसठ छियासठ पॉइंट टू की है। और डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया फोर पॉइंट जीरो जीरो फोर, यानी कि आप देखिए अगर इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर भी चलते तो कंपनी आपको डिविडेंड जरूर देगी। ईयर ईयर क्वार्टर क्वार्टर में भी दे सकते हैं अपने रिजल्ट। तो इसका फेस वैल्यू दस रुपये का है। अब इसमें कोई स्प्लिट नहीं हुआ अभी तक। अब, अब देखते हैं इसके अंदर प्लस पॉइंट पॉजिटिव क्या है। तो company has reduce the debt, company ने अपना कर्जा कम किया। कंपनी शेयर का trade value one point twelve पर टाइम it book value के ट्रेड कर रहा है। Company provide good dividend, company ने अभी तक डिविडेंड डिविडेंड काफ़ी अच्छा दिया, फोर पॉइंट जीरो फोर परसेंट काफ़ी अच्छा डिविडेंड होता है। कंपनी ने अपना डिविडेंड मेंटेन रखा है, fifty point forty seven percent maintain रखा है। कंपनी ने अपना कर्जा दिन देने के कर, कर्जा दिन देने के दिन कम करा है, एक सौ चालीस से घट के तिरसठ हुआ। ये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है कि एक सौ चालीस चलता था दिन जो एक तिरसठ पे आ गया, काफ़ी अच्छा कंपनी दे रहा है अपना। और कंपनी के ऊपर कंटेंट लायबिलिटी कितनी है, कंपनी के ऊपर इतनी लायबिलिटी जिसे अभी वो भी धीरे धीरे कम होंगी। कंपनी ने रिटर्न ऑफ इक्विटी कम दिया है अभी तक। कंपनी में बेसिकली कर्जा वो धीरे धीरे कम हो जाएगा। चलिए थोड़ा सा क्वार्टर टू के रिजल्ट को समझते हैं। तो इनकी सेल है ये दो लाख इकसठ हज़ार की सेल है ये सितंबर क्वार्टर में, और इनको अट्ठारह हज़ार अट्ठारह हज़ार कुछ का पाँच सौ के आसपास का इनका एक सौ पचासी लैक्स का प्रॉफिट आता है और नेट प्रॉफिट वन वन एट का आता है और ईपीएस इनका टू पॉइंट फोर्टीन होता है। वहीं जून क्वार्टर से इनके सेल में तो इंप्रूवमेंट देखने को मिला, हमारे ईपीएस इनका डाउन था, ईपीएस देखेंगे three point sixty seventy six था, वो घट के बढ़ घट के हुआ है टू पॉइंट फोर्टीन का। तो ईपीएस में डाउनफॉल देखने को मिला है, पूरा पूरा डेढ़ पर डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिली। ईयर ईयर में देखेंगे तो ईयर ईयर सेल में ग्रोथ देखने को मिली है। प्रॉफिट में कम आया, ऑपरेशन प्रॉफिट नेट प्रॉफिट भी कम, नेट प्रॉफिट में थोड़ा सा इजाफा देखने को मिला है, बट ईपीएस में इजाफा देखने को ईयर ईयर भाई। तो क्वार्टर टू का रिजल्ट जो था, सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट देखने का देखें तो इनकी सेल बढ़ी है। सेल काफ़ी इंडिकेशन है जिस वजह से इन्होंने अपना कर्जा कम करने दिन के, इन्होंने कर्जा कम करना स्टार्ट करा है। तो सेल का मेन मेन इंपॉर्टेंट है, किसी भी कंपनी किसी भी सेक्टर के अंदर सेल नहीं होगी तो उसका बिजनेस कैसे बढ़ेगा, उसका अपने कर्जा कैसे कम करेगा और प्रॉफिट कैसे निकालेगा जब तक उसे सेल नहीं होगी। तो कम बेसिकली किसी भी कंपनी में सेल का सेल का बढ़ना और उसके रेवेन्यू जनरेट होना बहुत जरूरी होता है। तो आरसीएफ के अंदर सेल का इजाफा देखने को मिला हमारे को, ये देख सकते हैं सितंबर ईयर ईयर वाई भी सेल में इजाफा देखने को मिला, क्वार्टर क्वार्टर भी सेल में इजाफा देखने को मिला है। बाकी ऊपर नीचे कंपनी ने डिविडेंड दिया, ईयर ईयर वाई भी ईपीएस काफी अच्छा, क्वार्टर वाइज देखेंगे लास्ट क्वार्टर से बस सेल में इजाफा है। बाकी प्रॉफिट में, नेट प्रॉफिट में कम है क्योंकि इसने अपना कर्जा कम किया, इस वजह से इनका नेट प्रॉफिट कम आया है। इसी वजह से नेट प्रॉफिट कमाने की वजह से इस वजह से इनके ईपीएस में डाउनफॉल देखने को मिला। बाकी कुछ नहीं, रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, सेल में काफ़ी अच्छा इजाफा देखने को, क्वार्टर क्वार्टर ईयर वाइज काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है, सेल सेल काफ़ी अच्छी बढ़ी इनके, तो इनका आगे चल के इनका अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिलेगा। अब चलते हैं शेयर के अंदर। देखिए मैंने क्यों बोला था दो लाख इकसठ हज़ार, ये देखिए ये ऑडिट जो वर्क है तो मैंने बी एस सी की साइड से निकाला, दो लाख इकसठ हज़ार का नेट रेवेन्यू आया था, ठीक है ना। प्रॉफिट आया था इनको पंद्रह हज़ार, मैंने बताया ना सोलह हज़ार, पंद्रह हज़ार आठ सौ उनतालीस लाख का, उनतालीस, पंद्रह हज़ार आठ सौ उनतालीस लाख का इनका प्रॉफिट आया था। तो ये मैंने आपको दिखाया था लायबिलिटी कितनी अभी इसके ऊपर, ये देखिए अड़तालीस हज़ार चार लाख तिरासी हज़ार चार सौ सोलह करोड़ लाख की इनका लायबिलिटी इनके ऊपर। तो ये था, ठीक है ना, और कुछ नहीं था। बाकी अब चलते हैं इसके अंदर क्या चल रहा है। तो मैंने tickertap की साइड ओपन कर लिया, काफ़ी कुछ नहीं है। फर्टिलाइजर है, एग्रो केमिकल की कंपनी है, तो company every year profit making चल रही है, रेवेन्यू जनरेट कर रही है, प्रॉफिट। और एक इनको एनपीके प्लांट की अप्रूव मिली थी गवर्नमेंट से वन वीक पहले, इस वजह से मूवमेंट देखने को मिला था। अब समझते हैं इसके बेसिकली इसके अंदर चल क्या रहा है वो समझते हैं। तो देखिए मैं इसका डेली चार्ट ओपन कर रहा हूँ, डेली चार्ट पर देखिए जो इंडिकेशन दिख रहे हैं, ये देखिए किस तरह से इसके अंदर इन्वर्टेड हैमर कैंडल का तो अप बाइंग होती है, फिर उसका गिरावट होती है, फिर उसके बाद अप बाइंग होती है। तो इधर क्या सपोर्ट लिया इसने, तो हमें क्या करना है, हमें क्या करना है इसके अंदर अभी ये ट्रेड कर रहा है सेवेंटी थ्री पे, तो आपको इसके अंदर करना है स्टॉप लॉस सिक्सटी नाइन के स्टॉप लॉस से बाय करना है आपको। वो क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जो ये कैंडल है, ये कैंडल सेवेंटी के सिक्सटी नाइन से नीचे नहीं गया है शायद अभी तक, तो सिक्सटी नाइन का स्टॉप लॉस लेके चलिए आप। जिस तरह से उससे पहले इसने ग्रेव, ग्रेव स्टोन डोजी बनाया था दो दिन पहले, और कल इसने इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनाया था, और आज के दिन भी इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनती है, तो कल के दिन इसमें अप बाइंग देखने को मिला। और देखिए किस तरह से स्लाइटली ट्वेंटी सेवन डेज की एवरेज वो अप ट्रेंडिंग तरफ है, और शेयर अभी अपने डेढ़ सौ, सौ, दो सौ दिन के एवरेज मूव के डाउनफॉल पर ट्रेड कर रहा है, और ट्वेंटी वन डेज के एवरेज मूव के भी डाउन, डाउन में ट्रेड कर रहा है। तो अब देखिए यहाँ से देखिए रिवर्सल किस तरह से अप बाइंग की तरफ, यानी कि रिवर्सल देखिए किस तरह से यू शेप की तरफ वापस जाने को तैयार बैठा है। तो जिस वजह से इन्वर्टेड हैमर जो कैंडल हुई थी इसके बाद से इसमें रिवर्सल ट्रेंड वापस हुआ है, तो आप ट्रेंडिंग की तरफ जाने को तैयार बैठा है शेयर। तो हमारे को क्या करना है, सिक्सटी नाइन के स्टॉप लॉस से बाय करिए। तो यहाँ से पहला जो टारगेट आएगा, तो यहाँ से जो अपना पहला टारगेट है, क्योंकि आज का हाई कितना है चौहत्तर रुपये पैंसठ रुपये का, तो आज का जो मेरा पहला टारगेट है यहाँ से पचहत्तर रुपये का। पहला टारगेट हमारा सेवेंटी फाइव का है, क्योंकि जैसे ही सेवेंटी फाइव को पार करेगा तो यहाँ से ये इस कैंडल को सपोर्ट लेगा, तो एट्टी तक के इसमें टारगेट दिख रहा है मेरे को। तो यहाँ से दूसरा टारगेट है मेरा 80 का। दो टारगेट के बाय करने के लिए बोला हूँ, बाकी 90 तक के टारगेट देगा। आप इसे लॉन्ग टर्म के पर्पज से भी अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते हो। वो क्यों? क्योंकि यहाँ से देखिए देखिए गिरावट एकदम से हुई थी, कोई नेगेटिव न्यूज़ है तो इसकी गिरावट हुई थी। बाकी इसके बाद से देखिए धीरे धीरे शेयर मूवमेंट करेक्टिव होकर अब ट्रेंडिंग तरफ जा रहा है। जैसे ही अब ट्रेंडिंग की तरफ जाएगा और ये अपने, अ, अपना ये हंड्रेड डेज़ के एवरेज में वो क्रॉस करेगा तो इसमें और भी अब बाइंग देखने को मिलेगी। तो आपको क्या करना है, देखिए एम एस सी डी पे भी अच्छा खासा इंडिकेशन दिख रहा है और आर एस आई भी जैसी अभी 47 का अबव चल रही है, तो जैसी ये 50 का अबव जाएगी तो इसमें और अप बाइंग देखने को मिलेगी। देखेंगे आप जिस तरह से इन्वर्टेड हैमर कैंडल बन रही है आज के दिन में, तो डेफिनेटली इसमें अप बाइंग देखने को मिलेगी। तो आपको 69 के स्टॉप लॉस से बाय करना, पहला टारगेट 75 का, दूसरा टारगेट 80 का, इन दो टारगेट का बाय करना है। और थोड़ा वीकली चार्ट देख लेते हैं इसके अंदर। तो इसका वीकली चार्ट अगर आपने अपने वीडियो अभी तक लाइक नहीं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए वीडियो चार्ट पे, देखिए वीकली चार्ट पे भी अच्छा खासा इंडिकेशन दिख रहा है। देखिए गिरावट में ना सत्तर के नीचे नहीं गया, शेयर तो अच्छे खासे मूवमेंट पे है, यानी होल्ड कर रहा है सत्तर के लेवल को। जैसे सत्तर के लेवल देखिए यहाँ भी देखिए सेवन सिक्सटी नाइन का लेवल होल्ड कर रखा है, तो देखिए सिक्सटी नाइन को बिल्कुल नहीं तोड़ रहा है शेयर। तो डेफिनेटली आपको क्या करना, बाय करके रखो सिक्सटी नाइन के हिसाब से, जब भी भागेगा तो एक ही दिन में पूरे पूरी गिरावट को कवर कर देगा। तो आपको क्या करना है, इसमें सिक्सटी नाइन के स्टॉप लॉस से बाय करिए। पहला टारगेट यहाँ से सेवेंटी फाइव का, दूसरा टारगेट एट्टी का, एट्टी तक की ये टारगेट है, ये डेफिनेटली हिट करेगा आने वाले बीस से पच्चीस दिन के अंदर, ये अस्सी तक के टारगेट आपको दिखाएगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.